भारती नौसेना को स्कॉर्पीन ट्लास अटाक सबमरीन आइनस वागीर मिल गई है प्रोजेक्ट 75 के तहर देश में बनी आइनस वागीर नौसेना को समय से एक महीने पहले ही मिल गई 12 नवंबर 2020 को लाँच हुई आइनस वागीर के समुदरी ट्रायल्स एक फरवरी 2022 से चल रहे थे ये बेहद अड्वान्स नाविगेशन और ट्राकिंग सिस्टम से लैस है इसके साथ ही इसमें कई तरह के हत्यारों को भी शामिल किया गया है आइनस वागीर कई प्रकार के मिशिन्स को अंजाम दे सकती है ये कलवारी क्लास पंडुब्बी है इस क्लास की पंडुब्बियों की लंबाई लगभग 221 फीट, बीम 20 फीट और उचाई 40 फीट होती है पानी की सतह पर इनकी गती 20 किलो मीटर प्रती घंटा होती है जबकि पानी के अंदर ये 37 किलो मीटर प्रती घंटा की रफ्तार से चलती है भारतिय याड में बनाए गई आइनस वागीर आत्म निर्भर भारत की तरफ एक एहम कदम है